साथियों, आज मैं आपसे एक और आग्रह करूंगा। आपने आज जो सीखा है वो आपके भविष्य का आधार जरूर बनेगा, लेकिन आपको भविष्य के हिसाब से अपने कौशल को अपग्रेड भी करना ही पड़ेगा। इसलिए बात जब स्किल की होती है तो आपका मंत्र होना चाहिए skilling, Re-skilling और Up-skilling. आप जिस किसी भी क्षेत्र में हैं उसमें क्या कुछ नया हो रहा है, इस पर जरूर नजर रखें। जैसे अगर किसी ने ऑटोमोबाइल का सामान्य कोर्स किया है तो उसे अब इलेक्ट्रिक व्हीकल के हिसाब से खुद को रीस्किल करना होगा। ऐसे ही हर क्षेत्र में चीजें तेजी से बदल रही है, इसलिए आप अपनी स्किल को बदलते समय के हिसाब से अपग्रेड करते रहें, इनोवेट करते रहें। अपने क्षेत्र में कौन सी नई स्किल सीखने से आपके काम की ताकत कई गुना बढ़ जाएगी, ये जानना भी बहुत जरूरी होता है। इसलिए नई स्किल भी जरूर सीखें और अपने ज्ञान को साझा भी करें।